इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इनको मानना पड़ेगा अगर यह नहीं मानेंगे तो हम तो यहां पर बैठे रहेंगे कर लो कर सकते हम तो यहां पर बैठे ढएंगे अगर यह कानून बिल्कुल कर दिया है अगर इतना अच्छा है अगर आपको आपसी नहीं तो घर वापसी नहीं 14 तक वैठेंगे आपकों नहीं होगा किसान अपने हखों की सही को सही कहेगा गलत को गलत कहेगा तो चार आएंगे अगर एक अपना खेट पे जाता है तो उदर गाहों से चार आएंगे लोग अभी से जूट चुकिया मतलब छोटे हैं जिसे बच्पन लोग बोलते हैं यहां लोग बैठे हुए हैं लोगों को जो कांग्रेस है और दुसरी पार्टी है वो फंडिंग कर रह कांग्रेस से कोई और पार्टी से मुझे वीडियो दिखा तो लेकिन जो भक्त लोग है वो आप पर आरूप लगाते हैं यह सब चीज का हां जी वो भक्ते हैं अंध्य है वो वो तो उनको बस मोधी मोधी दिखता है जो मोधी के खिलाब बोले आम तो उसको बोले में अंध उद्धा हो जाता है बस उसको तो जिसकी भक्ति कर रहा वो वही दिखता है जो अचा उत्तर पर चुनाव भी है यह व्यद्धा है तो उड़ने वाले तुम कुछ भी कर लो तुमने इतनी कोशिश है कर लिए आंदुलन को जाड़ने के लिए यहां से नहीं अटेगा किसान जाएंगे राकेश चिकेजी होके भी आ गए और वहां पर भी एक लगेगा वहां पर भी अच्छा रहेगा उदर भी एक जैसे यह गाजीकूर बोडर वहां पर भी ऐसे एक या सारे जैसे हैं वैसे लगाए जाएगा जाएंगे राकेश चिकेजी कहते हैं कि दवाई डोस देनी परेगी तो किस तरह का डोस देने बाले हैं उत्तरपरदेश में देखिए जो चुनाबों में इनको पता लगेगा जब चुनाब के रिजल्ट आएंगे न तो सबको पता लग जाए है कि हमारी क्या डोस थी पता है क्योंकि वह गोध लिया हुए नरेंदर मौधी जी के जो घो लेता है उसको साथ हों भी ऐसे ना कहा जाएं जो भी अपने बस अगों की लड़ाई लड़ रहे हैं वो हैं क्यों जोरे करते हैं जगहों पर जाते हैं और मैं अपने पिता श्री डॉक्टर नरेंदर सिंग चौधरी के साथ एक लाग किलोमीटर चला हमने यात्रा करी मैंने आपको इंटर्वी में बताया हुआ है और साथ जो जितने भी देख रहे हैं उनको पता भी है अच्छा यहां 90 साल क जवान भी है और आप छोटे तो क्या आप की टुकडी भी आने वाली है बिल्कुल अब एक जो पीडी आएगी उसको भी पता लग जाएगा कि क्या सही है क्या गलत है और एक टीम होगी बच्चों की तयार हो अच्छे मुझसे डिसकस कर रहे थे कि वह बारा साल का जो आट पर बीच कोई बीच पत्र का रहे हैं पर कोई भी टोके का निभी बिल्कुल भी टोक नागा थीक है अब इस देखिए अभी मैंने आपको सारे कानून गिना दी अविनके पॉइंट के ना देता हूं ठीक है सबसे पहला कानून था मंडी को लेकर अब देखिए इनोंने काय इंडिया में तुम अपनी फसल कहीं भी सकते जहां पर अच्छी रेट मिले ठीक है इसलिए अब यह वो किसान जो है वो पहले सबसे पहले गारी करेगा किराय पे फिर रास्ते में उसको डीजल देगा डीजल भरवाएगा उसका खर्चा फिर रास्ते में टोल देगा ठीक ह और उसका इतना तो खर्चा हो जाएगा जितना उसका प्रॉफिट नहीं होगा इसलिए चाहिए कि पास की मंडी मजबूत करी जाए और MSP की गारंटी दी जाए जिससे अच्छे सही रेट मिलेंगे जो तैय रेट है उसके मिलेगा और अगर देखिए यह देखिए जो वह वह कहां भूमता फिरेगा कि कहां पर अच्छी रेट मिल रही है अब सीज़ा सीथा कॉंटेक्ट फार्मिंग में चालो मैं सब कुछ बता रहा हूं ना पूरे कानून बता रहा हूं तो कि मदब बीच में अब आप कोई भी भी बोलेगा बीच में पहले मेरी बात पूरी हो इतना पैसा बड़े बड़े उद्ध्योग पतियों के पास वह सारे गोदामों में स्चोर कर लेंगे वह जब चाहेंगे उसको खोलेंगे जब बंद करेंगे फिर भूब की बोली लगेगी जैसे शैंपू के पैकिटों में मिलता है न वह शैंपू एक रुपे का दो दो र में जो सबस्कति जो रहे ऐका शोर जो काग्ल उसमें लिखा होगा कि जो आपकindiц matar या तो तो फिर मंडीं बंठता रहीगा कि यह जुए जो अच्छी करना चाहिए उसको फो तो इसलिए जो मिलनी चाहिए जिससे अगर में बेशने जाएगा तो फिर उसको आसानी होगी उसको भी पता लग जाएगा वो भी सहमत रहेगा वो भी खुश रहेगा कि मुझे मेरी फसल की रेट तैम मिलेगी यह